Welcome to ASC Mastermind. आज हम पढ़ेंगे क्लास ट्वेल्थ की political science का चैप्टर vaishvikaran, और ये इस चैप्टर का पार्ट थ्री है। इससे पहले हमने पार्ट वन और पार्ट टू बनाया था, तो अगर आपने ये नहीं देखा है तो आई बटन पर क्लिक करके सबसे पहले पार्ट वन और पार्ट टू ज़रूर देखिए। पार्ट वन और पार्ट टू में हमने vaishvikaran के सांस्कृतिक और आर्थिक प्रभाव पढ़ लिए थे। यहाँ पर vaishvikaran के राजनीतिक प्रभाव समझेंगे और बहुत ही ईजी है ये। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहला टॉपिक है vaishvikaran के राजनीतिक प्रभाव, यानी कि vaishvikaran शुरू होने से किसी देश की सरकार पर क्या असर पड़ा। तो देखिए, सबसे पहला यही है कि vaishvikaran के कारण राज्य, राज्य मतलब सरकार, तो सरकार के कार्य क्षमता में कमी आई है। सबसे पहला प्रभाव क्या पड़ा, vaishvikaran के आ जाने से राज्य यानी जिसे हम सरकार कहते हैं, एक देश की सरकार की कार्य क्षमता में यानी कार्य करने की जो क्षमता है उसमें कमी आई है। वो कैसे? देखिए, सरकार का ध्यान लोक कल्याण के कामों से हट गया है। तो ये मैं आपको समझाता हूँ, ध्यान से समझिए। आबादी के कुछ प्रतिशत लोग बहुत ही गरीब होते हैं, इतने गरीब कि वो अपनी मूलभूत आवश्यकताओं को भी पूरा नहीं कर सकते। तो सरकार इन्हें वो मूलभूत आवश्यकताएं जो है उपलब्ध करवाते हैं, जैसे कि रोज़गार, भोजन, आवास, शिक्षा, स्वास्थ्य सुविधाएं जैसी जो मूलभूत आवश्यकताएं हैं, ये सभी सरकार क्या करती है, इन लोगों को, इन गरीब लोगों को मुहैया करवाती है। लेकिन जब से vaishvikaran शुरू हुआ है तब से लोक कल्याण की जो धारणा है वो धीरे-धीरे पुरानी पड़ती जा रही है और सरकार लोक कल्याण के कार्य अब धीरे-धीरे कम करते जा रहे हैं। तो सरकार पहले इस तरह के लोक कल्याणकारी कार्य करते थे, यानी कि जनता की भलाई के लिए इस तरह के कार्य करते थे, लेकिन जब से vaishvikaran शुरू हुआ है तब से सरकार क्या है, इस तरह के कामों से अपना ध्यान हटा लिया है। तो यही बताया जा रहा है यहाँ पर कि vaishvikaran के कारण क्या हुआ कि सरकार के, यानी कि सरकार जो है इसके कार्य क्षमता में कमी आई है और सरकार का ध्यान लोक कल्याण कामों से हट चुका है। अब क्या सरकार का काम क्या रह गया है कि सरकार का कार्य है केवल कानून व्यवस्था बनाए रखना और नागरिकों की सुरक्षा करना, सिर्फ इतना ही कार्य रह गया है सरकार का। एक और राजनीतिक प्रभाव यह है कि बहुराष्ट्रीय कंपनियों के प्रसार से सरकार के फैसले करने की क्षमता में कमी आई है। देखिए, बहुराष्ट्रीय कंपनियां वे कंपनियां होती हैं जिनका व्यापार एक से ज़्यादा देशों में होता है, यानी कि मान लीजिए कोई भी एक कंपनी है वो अपने देश में भी व्यापार कर रही है, इसके अलावा वो अमेरिका, ब्रिटेन, भारत, चाइना, इसके अलावा और ना जाने कितने देशों में जो है वो अपना उद्योग स्थापित करके व्यापार कर रही है। तो इस तरह की जो कंपनी होती है जिसका व्यापार एक से ज़्यादा देशों में होता है वो बहुराष्ट्रीय कंपनियां कहलाती हैं। तो देखिए कि जब से इस तरह की बहुराष्ट्रीय कंपनियों ने अपने पैर पसारे, यानी अलग-अलग जगहों पर अपना व्यापार करना शुरू कर दिया है, तब से वहाँ की सरकार के फैसले करने की क्षमता में कमी आई है। यानी अब जो है वहाँ की सरकार का इन उद्योगों पर अपना नियंत्रण नहीं रहा। अब इससे जुड़े कोई फैसले अब वो नहीं ले पाते हैं। क्यों? क्योंकि अब जो है बाज़ार पर इनका नियंत्रण है, ठीक है। तो अब सरकार का जो फैसला करने की जो क्षमता है उसमें कमी आ गई है, क्योंकि सरकार का अब उस पर नियंत्रण नहीं रहा। अब जो है बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ जो है वो बाज़ार पर नियंत्रण करती जा रही हैं। पहले क्या करती थी सरकार की कंपनियों पर उनका नियंत्रण होता था, ठीक है, लेकिन अब जो है बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ इतनी शक्तिशाली हो गई हैं या कंपनियाँ इतनी शक्तिशाली हो गई हैं कि अब जो है इनका बाज़ार पर पूरा नियंत्रण है, जिसकी वजह से सरकार अब जो है बाज़ार से संबंधित फैसले अब नहीं ले पाती। तो यही बताया जा रहा है कि बहुराष्ट्रीय कंपनियों के प्रसार से सरकार के फैसले करने की क्षमता में कमी आई है। तो राजनीतिक प्रभाव यही है कि बहुराष्ट्रीय कंपनी के आने से क्या हुआ, सरकार के जो फैसले लेने की क्षमता है उसमें थोड़ी कमी आ गई है। अब अब देखिए vaishvikaran के राजनीतिक प्रभाव ये है कि सरकार के कार्य क्षमता में वृद्धि हुई है। यानी हमने ऊपर क्या पढ़ा था कि vaishvikaran के कारण राज्य यानी सरकार के कार्य क्षमता में कमी आई है, लेकिन हर बार जो है कार्य क्षमता में कमी ही नहीं आई है, वृद्धि भी हुई है। अब वो कैसे देखिए, सरकार अब बेहतर प्रौद्योगिकी की मदद से अपने नागरिकों के बारे में आसानी से सूचनाएं जुटा सकती है। यानी ये कह रहे हैं कि अब क्या हुआ है कि vaishvikaran के आने से दूसरे देश की टेक्नोलॉजी अब हमारे देश में आने लगी है, ठीक है। तो उस टेक्नोलॉजी की मदद से आज सरकार और भी बेहतर ढंग से काम कर पा रही है, ठीक है। यानी सरकार जो है क्या कर रही है कि उन टेक्नोलॉजी की मदद से अपने नागरिकों के बारे में किसी भी प्रकार की सूचनाएं आसानी से इकट्ठा कर सकती है, ठीक है, और उसकी मदद से शासन व्यवस्था अच्छे से चला सकती है। तो वही यहाँ पे बताया जा रहा है कि राजनीतिक प्रभाव ये पड़ा कि सरकार के कार्य क्षमता में वृद्धि भी हुई है, यानी सरकार अब बेहतर प्रौद्योगिकी यानी टेक्नोलॉजी की मदद से अपने नागरिकों के बारे में आसानी से सूचनाएं जुटा सकती हैं। सरकार अब ज़्यादा कारगर ढंग से काम कर सकती है, यानी बहुत अच्छे से, बहुत सटीक तरीके से अब सरकार काम कर सकती है, क्योंकि अब जो है अच्छी टेक्नोलॉजी आ गई है। तो इससे सरकार को ये भी फ़ायदा हुआ। अब हम यहाँ पे पढ़ेंगे vaishvikaran के सकारात्मक प्रभाव, यानी एग्जाम में जो है सकारात्मक और vaishvikaran के नकारात्मक प्रभाव अक्सर पूछे जाते हैं, यानी vaishvikaran के अच्छे प्रभाव और बुरे प्रभाव। तो यहाँ पर हम देखेंगे अच्छे प्रभाव, ठीक है। तो देखिए एक देश से दूसरे देश के बीच व्यापार बढ़ा, यानी कि सबसे पहला फ़ायदा ये हुआ vaishvikaran का कि एक देश का दूसरे देश के साथ व्यापार बढ़ने लगा। यानी अगर हम भारत की बात करें तो भारत जो है आज के समय में कई देशों के साथ व्यापार कर रहा है, तो इससे ये फ़ायदा हुआ। यानी पहला फ़ायदा ये हुआ कि एक देश का दूसरे देश के साथ व्यापार पहले के मुकाबले, ठीक है, पहले के मुकाबले अब और ज़्यादा होने लगा, ठीक है। तो इससे क्या हुआ, एक देश का दूसरे देश के साथ व्यापार होने से हमारा फ़ायदा हुआ, हमारा व्यापार बढ़ा और आर्थिक विकास हुआ। दूसरा प्रभाव ये पड़ा कि बेहतर प्रौद्योगिकी का आगमन, यानी कि vaishvikaran के आने से क्या हुआ कि दूसरे देश की टेक्नोलॉजी अब हमारे देश में आने लगी, ठीक है। जैसे कंप्यूटर, इंटरनेट, ये जो है दूसरे देश की देन है, लेकिन अब जो है इसका इस्तेमाल हमारे देश में भी किया जाता है। तो फ़ायदा क्या हुआ इससे, vaishvikaran का ये फ़ायदा हुआ कि अब बेहतर प्रौद्योगिकी का आगमन हुआ, यानी बेहतर प्रौद्योगिकी जो है यानी टेक्नोलॉजी जो है वो दूसरे देश से हमारे देश में भी आने लगी और हम उसका जो है आज लाभ उठा रहे हैं, ठीक है। तो ये जो है vaishvikaran का दूसरा सकारात्मक प्रभाव है, यानी अच्छे प्रभाव है। अब देखिए vaishvikaran का तीसरा सकारात्मक प्रभाव है सरकार के कार्य क्षमता में वृद्धि हुई है। अभी अभी हमने पढ़ा कि सरकार के कार्य क्षमता में वृद्धि हुई है, यानी कि सरकार जो है टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके अपने नागरिकों के बारे में हर प्रकार की सूचनाएँ इकट्ठी कर सकते हैं, जिससे क्या हुआ कि सरकार आज बेहतर ढंग से काम कर पाएगी, ठीक है। अगर उस सरकार को कोई भी योजना बनानी है, ठीक है, तो उस योजना को बनाने के लिए सबसे पहले सरकार को कुछ आंकड़े चाहिए, नागरिकों से संबंधित कुछ सूचनाएँ चाहिए। उस सूचनाओं के, उन आंकड़ों के आधार पे वो सही और सटीक योजना बना सकती है। तो इसके लिए जो है सरकार टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करती है, ठीक है, प्रौद्योगिकी का। तो यही बताया जा रहा है कि सरकार के कार्य क्षमता में वृद्धि हुई है। अब चौथा सकारात्मक प्रभाव ये है कि रोजगार के लिए नए अवसर का निर्माण, यानी कि जब से vaishvikaran शुरू हुआ है तब से रोजगार के नए नए अवसर मिले हैं, रोजगार मिला है। कैसे? देखिए, दूसरे देश की जो कंपनियां हैं वो हमारे देश में उद्योग स्थापित करती है। उद्योग स्थापित होने से क्या होगा, रोजगार का सृजन होगा, यानी रोजगार मिलेगा। तो इससे क्या होगा कि भारतीय लोगों को जो है इसमें रोजगार मिल जाएगा, तो ये फ़ायदा हुआ। तो उम्मीद है आपको सकारात्मक प्रभाव अच्छे से समझ में आए होंगे। लेकिन हर बार vaishvikaran के सकारात्मक प्रभाव ही नहीं है, अब नकारात्मक प्रभाव भी देखेंगे। देखिए vaishvikaran के नकारात्मक प्रभाव, अब इसमें देखिए कि vaishvikaran के कौन-कौन से बुरे प्रभाव हैं। सबसे पहला यही है कि निर्धनों की संख्या जो है बढ़ती गई, यानी निर्धन मतलब गरीब व्यक्ति, जो गरीब व्यक्ति हैं उनकी संख्या दिन ब दिन बढ़ती गई, यानी इसका जो फ़ायदा है vaishvikaran का वो गरीबों तक नहीं पहुंच रहा है, ठीक है। तो इस वजह से क्या हुआ कि निर्धन जो है वो और निर्धन हो गए। मैंने आपको ये भी बताया था कि सरकार लोक कल्याणकारी कामों से ध्यान हटा चुकी है जब से vaishvikaran आया है। तो इसी वजह से क्या हुआ कि ये जो निर्धन लोग हैं ये किस पे निर्भर थे, सरकार पे। लेकिन vaishvikaran के कारण क्या हुआ, सरकार अब निर्धन लोगों के प्रति ध्यान कम दे रही है, लोक कल्याणकारी काम अब कम करने लगी है, करने लगी है लेकिन कम करने लगी है, जिसकी वजह से क्या हुआ, निर्धनों की संख्या और बढ़ने लगी, ठीक है। इन पर कोई ध्यान नहीं दे रहा, इनके विकास के लिए कोई काम नहीं कर रहा है, इस वजह से क्या हुआ, निर्धनों की संख्या और बढ़ती गई। तो ये vaishvikaran का नकारात्मक प्रभाव पड़ा। इसके बाद दूसरा प्रभाव यह है कि बहुराष्ट्रीय कंपनियों के आने से देश की मूल कंपनी को घाटा हुआ। यानी अब ये देखिए, दूसरे देश की कंपनी अगर हमारे देश में आती है, ठीक है, ये जो है दूसरे देश की कंपनी हमारे देश में अपना उद्योग लगाती है, जिससे क्या होगा कि हमारे देश की जो कंपनियां हैं या हमारे देश के जो उद्योग हैं उसको घाटा हो जाता है। यानी कि क्या होता है कि बहुत सारी बहुराष्ट्रीय कंपनियां जो है वो हमारे देश में आ जाती है, जिससे क्या होता है कि ये जो बहुराष्ट्रीय कंपनियां हैं वो हमारे देश के उद्योगों को कंपटीशन करती है, ठीक है, यानी इन दोनों के बीच में प्रतिस्पर्धा चलती है, जिसकी वजह से क्या होता है अक्सर कि बहुराष्ट्रीय कंपनियां जो वो आगे निकल जाती हैं और कई बार मूल कंपनियां यानी जो खुद की देश की जो कंपनी है वो पीछे रह जाती है, जिसकी वजह से क्या होता है कि इनको घाटा होता है और बहुराष्ट्रीय कंपनियों का बाजार में दबदबा कायम हो जाता है। तो यही यहाँ पे बताया जा रहा है कि बहुराष्ट्रीय कंपनियों के आने से देश की जो मूल कंपनियां हैं उसको घाटा हो रहा है। vaishvikaran से क्या हुआ कि जो बहुराष्ट्रीय कंपनियां यानी जो विदेशी कंपनियां, बाहर की कंपनियां हैं, वो क्या है, वो तो फल फूल रही हैं, लेकिन जो देश की खुद की जो कंपनी होती है वो कंपनियां जो है वो अक्सर नुकसान झेलती हैं। तो यही बताया जा रहा है बहुराष्ट्रीय कंपनियों के आने से देश की मूल कंपनी जो है वो घाटे में रहती है। अब देखिए तीसरा जो नकारात्मक प्रभाव है ये है देश की मूल संस्कृति का नाश। यानी अब ये देखिए कि नकारात्मक प्रभाव ये पड़ता है कि जैसे ही vaishvikaran शुरू हुआ इससे क्या हुआ कि दूसरे देश की संस्कृति अब हमारे देश में भी हावी होने लगी, यानी जैसे कि जीन्स पहनना, इसके अलावा खान पान में बदलाव जैसे बर्गर, चाउमीन, ये सारी चीज़ें जो है वो इस देश में भी अपनाने लगे, जिसकी वजह से क्या हुआ कि हमारे खान पान में बदलाव हुआ। हमारे संस्कृति के अनुसार हमारे खाने का तौर तरीका कुछ और था, लेकिन अब जो है वो बदल चुका है। तो जिससे क्या हुआ कि हम खुद की संस्कृति को भूलते जा रहे हैं। इसके अलावा विदेशी फ़िल्मों, विदेशी संगीतों को सुनने लगे हैं और साथ ही साथ विदेशी त्योहारों को भी मनाने लगे हैं। इसकी वजह से क्या हुआ कि हम अपनी संस्कृति को भूलते जा रहे हैं या नई पीढ़ियाँ जो है वो अपनी संस्कृति को भूलती जा रही हैं और विदेशी संस्कृतियों को अपनाते जा रही है, जिससे क्या हो रहा है कि देश की जो मूल संस्कृति है, यानी हमारे देश की खुद की जो परंपरा है और संस्कृति है, वो उसका नाश हो रहा है। उसके बाद देखिए चौथी जो है नकारात्मक प्रभाव, वो है vaishvikaran के कारण राज्य यानी सरकार के कार्य क्षमता में कमी आई है। तो ये है इसका चौथा नकारात्मक प्रभाव ये कि vaishvikaran के आ जाने से सरकार के कार्य क्षमता में जो है कमी आ गई है, यानी कि सरकार लोक कल्याणकारी कामों पर ध्यान अब कम देने लगी है जब से vaishvikaran आया है, ठीक है। पहले vaishvikaran नहीं था तो लोगों के लिए कल्याण के लिए जो है बहुत सारी नीतियाँ बनाई जाती थी, ठीक है, उनके लिए मूलभूत सुविधाएँ उपलब्ध करवाते थे जो उनके जीवन के लिए ज़रूरी होते थे। लेकिन जब से vaishvikaran आया है तब से इस तरह के जो विचार हैं वो पुराने पड़ते जा रहे हैं और अब सरकार सुरक्षा और कानून व्यवस्था पर ज़्यादा ध्यान दे रही है, ना कि लोक कल्याणकारी कामों पर। तो इससे ये बुरा प्रभाव पड़ा कि vaishvikaran के कारण राज्य यानी सरकार के कार्य क्षमता में कमी आई है। तो उम्मीद है आपको vaishvikaran के सकारात्मक और नकारात्मक प्रभाव समझ में आए होंगे। अब हम पढ़ेंगे यहाँ पर vaishvikaran का प्रतिरोध, यानी कि vaishvikaran के इतने नकारात्मक प्रभाव थे कि इस वजह से कई विचारधारा के लोग और आम लोग जो है vaishvikaran का विरोध करने लगे बड़े पैमाने पर। तो हम इसमें यही पढ़ेंगे कि किस तरह से लोगों ने vaishvikaran का विरोध किया और इसके लिए जो है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर एक संस्था भी मौजूद है, तो हम उसके बारे में भी पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम देखेंगे वामपंथी विचारधारा के जो लोग थे वो vaishvikaran के विरोध में क्या कह रहे थे। लेकिन इससे पहले मैं आपको वामपंथी क्या होते हैं वो मैं समझा देता हूँ। देखिए, वामपंथी उस विचारधारा के लोगों को कहते हैं जो गरीबों के कल्याण का समर्थन करते हैं, यानी गरीबों की भलाई के लिए जो भी काम किए जाते हैं उसका समर्थन करते हैं। जैसे सरकार अगर कोई नीति लेके आती है जिससे गरीबों का भला होता है तो ये जो है इसका समर्थन करेंगे सरकार का कि हाँ बिल्कुल सही है, ठीक है। इसके अलावा ये जो है अगर गरीबों के कल्याण के लिए सरकार कोई काम नहीं कर रही है तो ये विरोध करते हैं, यानी कुल मिला के ये गरीबों का साथ देते हैं, ठीक है। ये वामपंथी लोग होते हैं। Vaishvikaran का इन्होंने ये बुरा प्रभाव जाहिर किया, कहा कि vaishvikaran के कारण जो है धनी तो और धनी बनते ही जा रहे हैं, ठीक है, उनको फ़ायदा होता जा रहा है, व्यापार में वृद्धि हो रही है, चलो फ़ायदा उन्हीं को हो रहा है सिर्फ, लेकिन गरीबों को कुछ फ़ायदा नहीं हो रहा है, गरीब और ज़्यादा गरीब बनते जा रहे हैं क्योंकि सरकार का ध्यान तो गरीबों से हट चुका है vaishvikaran जब से आया है। तब ये वामपंथी क्या कह रहे हैं कि vaishvikaran के कारण धनी और धनी बनते जा रहे हैं, ठीक है, और गरीब जो है और ज़्यादा गरीब बनते जा रहे हैं। तो ये इन्होंने सबसे पहला विरोध जताया। तो इस तरह से वामपंथियों ने क्या किया, vaishvikaran का विरोध किया। अब देखिए दक्षिणपंथियों का तर्क, तो इससे पहले मैं आपको दक्षिणपंथी भी समझा देता हूँ। देखिए दक्षिण पंथ उन विचारधारा के लोगों को कहते हैं जो ये समझते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा प्रगति, ज़्यादा से ज़्यादा विकास तभी होगा जब बाज़ार में खुली प्रतिस्पर्धा होगी, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा जो है उद्योग स्थापित होने चाहिए, ठीक है, बहुत से उद्योग स्थापित होने चाहिए और उन उद्योगों के बीच में ज़्यादा से ज़्यादा कंपटीशन होगा, तो इससे क्या होगा कि अर्थव्यवस्था का विकास होगा, ये जो है अच्छी गुणवत्ता के सामान बनाना शुरू कर देंगे। कुल मिलाकर यह है कि दक्षिण पंथ किन किन की तरफ है, तो ये जो है उद्योगों की तरफ है, यानी ज़्यादा से ज़्यादा उद्योग स्थापित होने चाहिए, ठीक है, उद्योगपतियों की तरफ है। उद्योग स्थापित होने से क्या होगा, ज़्यादा से ज़्यादा विकास होगा, इनके बीच में कॉम्पिटिशन होगा, तो विकास जो है ज़्यादा से ज़्यादा होगा, अच्छी गुणवत्ता के सामान बनाए जाएंगे। तो ये जो है दक्षिण पंथ होते हैं। तो देखिए इन्होंने किस तरह से vaishvikaran का विरोध किया। तो दक्षिण पंथ यानी इन्हें इन्हें जो है राज्य के कमज़ोर होने की चिंता है, यानी दिन ब दिन जो जो है राज्य के कार्य क्षमता में कमी आ रही है, ठीक है, राज्य जो है कम फैसले कर पा रहा है, तो इनको जो है किस चीज़ को लेकर चिंता है, राज्य जो है वो कमज़ोर पड़ता जा रहा है धीरे धीरे। तो ये इन्होंने जाहिर किया कि जब से vaishvikaran शुरू हुआ है तब से राज्य कमज़ोर हो रहा है, इस वजह से ये vaishvikaran का विरोध करते हैं। और इनका मानना है कि औद्योगिक क्षेत्र में आर्थिक निर्भरता होनी चाहिए, यानी औद्योगिक क्षेत्र में क्या होनी चाहिए, आर्थिक निर्भरता होनी चाहिए और संरक्षणवाद फिर से कायम होना चाहिए। तो मैं आपको इसका मतलब समझाता हूँ। देखिए जब से क्या हुआ है, vaishvikaran शुरू हुआ है, तब से बाहर की जो कंपनियां हैं वो हमारे देश में भी व्यापार कर रही हैं, जिससे क्या हो रहा है कि हमारे देश की जो कंपनियां हैं उसको दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है, समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है, ठीक है। तो जिससे क्या हुआ कि दक्षिण पंथ का ये कहना है कि संरक्षणवाद की नीति फिर से अपनानी चाहिए। संरक्षणवाद की नीति का मतलब यह है कि बाहर की जो भी कंपनियां यहाँ व्यापार करने आती है उनको जो है रोका जाए, ठीक है, उन पर ज़्यादा से ज़्यादा कर लगाया जाए या किसी भी तरह की नीति अपनाए जिससे वो जो है हमारे देश में व्यापार ना कर सके। इससे क्या होगा, हमारे देश की जो कंपनियां हैं वही व्यापार कर सकेंगी और ज़्यादा से ज़्यादा लाभ कमा सकेंगी। तो इसलिए ये जो है दक्षिण पंथ कह रहे हैं कि इनका मानना है कि औद्योगिक विकास में आत्मनिर्भरता होनी चाहिए, केवल और केवल हमारी जो कंपनियां हैं भारत की वो हमारे ही देश में व्यापार करें, ठीक है। और यहाँ पे संरक्षणवाद का मतलब ये है कि हमारे देश की जो कंपनियां हैं उनका संरक्षण करना चाहिए, उन्हें सुरक्षा प्रदान करनी चाहिए, यानी बाहर की जो कंपनियां हैं उनको व्यापार करने से रोकना चाहिए ताकि हमारे जो कंपनियां हैं वो सुरक्षित रह सके और आराम से हमारे देश में व्यापार कर सके। तो ये जो है दक्षिण पंथ का मानना है, ठीक है। vaishvikaran का इस वजह से ये विरोध कर रहे हैं क्योंकि ये चाहते हैं कि इनका मानना है कि औद्योगिक क्षेत्र में आत्मनिर्भरता होनी चाहिए। आत्मनिर्भर मतलब हमारे देश के ही केवल और केवल उद्योग उद्योग जो है वो व्यापार करें, आत्मनिर्भर हों, हम अपने पैरों पर खड़े रहें, ठीक है। और संरक्षणवाद यानी कि बाहर की कंपनियों से जो है हमारे उद्योगों को बचाया जाए, बाहर की जो भी कंपनियां हैं उनको जो है यहाँ व्यापार करने से रोका जाए ताकि हमारे जो देश की कंपनी है वही केवल ठीक से व्यापार कर सके। तो इस तरह से vaishvikaran का विरोध वामपंथियों ने किस चीज़ को लेकर किया, गरीबों को लेकर। और दक्षिण पंथ में विरोध किस चीज़ को लेकर किया, तो औद्योगिक क्षेत्रों को लेकर कि हमारे देश की जो औद्योगिक क्षेत्र हैं या उद्योग है उनको सुरक्षा प्रदान करनी चाहिए बाहर की कंपनियों से।
अब आगे देखते हैं, देखिए vaishvikaran के विरोध का एक विश्वव्यापी मंच वर्ल्ड सोशल फोरम है। यानी देखिए vaishvikaran के विरोध के लिए क्या किया गया, एक विश्व स्तर पर एक मंच बनाया गया और उसका है नाम डब्ल्यू एस एफ, यानी फुल फॉर्म है वर्ल्ड सोशल फोरम। ये इसलिए बनाया गया था ताकि vaishvikaran का खुल के विरोध किया जा सके। तो देखिए इसमें क्या है, इस मंच के जरिए मानवाधिकार कार्यकर्ता यानी मानवाधिकारों के लिए जो काम करने वाले कार्यकर्ता हैं वो पर्यावरणवादी, मजदूर, युवा और महिला कार्यकर्ता एकजुट होकर vaishvikaran का विरोध करते हैं। इसके जरिए, किसके जरिए, डब्ल्यू एस एफ के जरिए, इस मंच के जरिए क्या करते हैं, ये खुलकर vaishvikaran का विरोध करते हैं। और उसमें कौन-कौन होते हैं, मानवाधिकार के कार्यकर्ता, पर्यावरणवादी, मजदूर, युवा और महिला कार्यकर्ता, ये सभी क्या करते हैं, एकजुट होकर vaishvikaran का विरोध करते हैं। अब देखिए डब्ल्यू एस एफ की पहली बैठक कहाँ हुई, तो 2001 में ब्राज़ील के पोर्टो अलेग्रे में। तो ये जो आपको याद रखना है कि डब्ल्यू एस एफ की पहली बैठक कब हुई, तो 2001 में ब्राज़ील के पोर्टो अलेग्रे में। तो ये है vaishvikaran का प्रतिरोध। तो उम्मीद है आपको vaishvikaran के प्रतिरोध अच्छे से समझ में आए होंगे कि किस तरह से विचारधारा के लोगों ने विरोध किया, इसके अलावा कई सारे लोगों ने विरोध किया, इसके अलावा विश्व स्तर पर एक मंच भी है विरोध करने के लिए। तो ये सारी चीज़ आपको याद रखनी है। देखिए अब हम यहाँ पे पढ़ने वाले भारत और vaishvikaran का प्रतिरोध, यानी कि भारत में किस तरह से vaishvikaran का विरोध किया जा रहा था। तो देखिए पहला पॉइंट है कि आर्थिक vaishvikaran का वामपंथियों ने कड़ा विरोध किया। भारत की बात हो रही है यहाँ पर कि आर्थिक vaishvikaran का किसने विरोध किया, तो वामपंथियों ने। क्यों? क्योंकि देखिए इससे जो है गरीबों को कुछ फायदा हो नहीं रहा था, इस वजह से क्या किया वामपंथियों ने आर्थिक vaishvikaran का विरोध किया, क्योंकि गरीबों की तो आर्थिक स्थिति खराब चल रही थी, लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा था, बाकी जो अमीर है वो और अमीर होते जा रहे थे, तो इसलिए इन्होंने आर्थिक vaishvikaran का विरोध किया। इसके अलावा देखिए दूसरा पॉइंट यह है कि औद्योगिक श्रमिक और किसानों ने बहुराष्ट्रीय कंपनियों के प्रवेश का विरोध किया, यानी बाहर की जो कंपनियां हैं वो हमारे देश में आके व्यापार करती हैं, तो इस चीज़ का कौन विरोध कर रहे हैं, इन बाहरी कंपनियों का विरोध कौन कर रहे हैं, तो औद्योगिक श्रमिक यानी जो उद्योगों में काम कर रहे श्रमिक हैं और जो किसान हैं वो इनका विरोध कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि किसानों को और जो औद्योगिक श्रमिक हैं इनको कोई फ़ायदा नहीं पहुंच रहा था, तो इस वजह से जो है ये बहुराष्ट्रीय कंपनियों का विरोध कर रहे थे। इसके अलावा देखिए नीम को अमेरिका और यूरोपीय फर्मों ने पेटेंट कराने का प्रयास किया। अब मैं आपको समझाता हूँ, देखिए ये जो नीम है तो इसका जो है पेटेंट करवाने का प्रयास किसने किया, अमेरिका और यूरोप की जो फर्म है यानी उनकी जो कंपनियां हैं, ठीक है, उनके उद्योगों ने क्या किया, नीम को पेटेंट करवाने का प्रयास किया। यानी इन्होंने क्या किया, पेटेंट का मतलब यहाँ पर यह है कि अगर यूरोप की फर्म ने पेटेंट करवा लेती तो क्या होता कि सिर्फ और सिर्फ नीम का इस्तेमाल यही कर सकते थे, इसके अलावा किसी और को अधिकार नहीं दिया जाता नीम का इस्तेमाल करने का। तो ये इन्होंने प्रयास करने की कोशिश की। तो ये किसका असर है, Globalisation का, कि उनको जो है इन चीज़ों की जानकारी हो गई तो उन्होंने क्या किया, इसको पेटेंट करवाने की कोशिश कर दी। तब इस चीज़ का विरोध किया भारतीयों ने, ठीक है, कि नीम का जो है पेटेंट नहीं करवा सकते, इस चीज़ का विरोध किया। तो इस चीज़ को रोकने के लिए भारतीयों ने इनका विरोध किया, ठीक है, vaishvikaran का विरोध किया।
अब लास्ट पॉइंट है, दक्षिण पंथ ने vaishvikaran के सांस्कृतिक प्रभाव का विरोध किया, यानी जो दक्षिण पंथ है, ठीक है, इन्होंने क्या किया, vaishvikaran के सांस्कृतिक प्रभाव का विरोध किया। यानी जैसे हम खान पान में जो है बदलाव होते जा रहे हैं, चाउमीन, पिज़्ज़ा, बर्गर, ना जाने और क्या क्या हम खाते जा रहे हैं, ठीक है। पहनावे में बदलाव हो रहा है, जैसे जीन्स है, टी शर्ट है, नई नई चीज़ों को अपनाते जा रहे हैं। तो इससे क्या हो रहा है कि हम अपनी मूल संस्कृति में जो पहनावा है, जो खान पान का तरीका है, वो भूलते जा रहे हैं। तो इस चीज़ का विरोध कौन कर रहे हैं भारत में, तो दक्षिण पंथ, ठीक है। तो ये हमारे भारत की बात हो रही है कि भारत में vaishvikaran का किस तरह से विरोध किया गया। एक बार समराइज करते हैं, देखिए आर्थिक vaishvikaran का वामपंथियों ने विरोध किया क्योंकि गरीबों का भला नहीं हो रहा था। औद्योगिक श्रमिक और किसानों ने क्या किया, बहुराष्ट्रीय कंपनियों का विरोध किया, यानी वो कंपनियां जो एक से ज़्यादा देशों में व्यापार करती हैं उनका विरोध किया। इसके अलावा नीम को क्या किया, अमेरिका और यूरोपीय फर्मों ने पेटेंट करवाने की कोशिश की। पेटेंट का मतलब यहाँ पर यह है कि अगर एक बार पेटेंट करवा लेते तो यही सिर्फ इस्तेमाल कर सकते थे, इनके पास अधिकार आ जाता, लेकिन ऐसा होने नहीं दिया भारतीयों ने, क्या किया, इनका कड़ा विरोध किया। इसके अलावा देखिए दक्षिण पंथ ने क्या किया, vaishvikaran के सांस्कृतिक प्रभाव का विरोध किया। सांस्कृतिक प्रभाव मतलब यानी जो खान पान का तौर तरीका बदल रहा था उस चीज़ का विरोध किया, क्योंकि हमारी मूल संस्कृति खतरे में पड़ रही थी, इसलिए दक्षिण पंथ ने इसका विरोध किया। तो इस तरह से भारत में जो है विरोध हुआ। तो ये आपको पॉइंट्स याद रखने हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक ज़रूर करें, इससे हमें और भी अच्छे वीडियो बनाने की मोटिवेशन मिलती है। और इसके अलावा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए, ताकि आपके एग्जाम की प्रिपरेशन ईजी हो जाए।